Students, आज हम बात करेंगे कि किस तरह से हमें पड़ी हुई चीज को remember करें सबसे पहले आपको highlighter का use करना है आपकी किताब के points को highlight करो दूसरे number पे आपको उसके summary बनानी है point-wise summary करो ताकि आप revise कर सको ये सारी चीजे exam से काफी पहले करनी है थर्ड नमबर पे आपको करना है कि जो भी पड़ा हुआ है उसका एक पिचराइजेशन जैसा दिमाग में होना चाहिए क्योंकि पिचर हमें जल्दी याद रहते हैं पॉइंट्स को पिचराइज करो दिमाग में फिट करो चौथे नमबर पे आपको दूसरे को पड़ाना है जितना आप बाटोंगे आपका अग्णान बढ़ेगा तो फ्रेंड्स को हेल्प आउट करो उससे आपकी रिविजन भी हो जाएगी पॉइंट रिवाइस भी हो जाएगा और पांचमे नमबर पे आपको टाइम टो टाइम रिविजन करना है अभी एक्जाम का अगला दिन आ गया तो आपको आपके हाइलाइट और पॉइंट्स और समरी को देखना है